सबसे पहले आपको शाला दर्पण के स्टाफ विंडो को लॉगिन कर लेना है। साथियों, मैं यहाँ लॉगिन प्रक्रिया आपके साथ साझा नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि अब मैं जानता हूँ कि आप लॉगिन प्रक्रिया से, यदि आपने मेरे पुराने वीडियो देखे होंगे तो आप लॉगिन प्रक्रिया से भलीभांति परिचित हो चुके होंगे। जब आप लॉगिन होंगे तो इस तरह का डैशबोर्ड आपके सामने आएगा। आपको यहाँ पर मिलेगा APAR नेम से एक ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, APAR डैशबोर्ड और APR FAQ। तो आपको जो APR डैशबोर्ड नेम से ऑप्शन मिल रहा है इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे कुछ टाइम प्रोसेस होगी और इस तरह की इंफॉर्मेशन खुलकर आपके सामने आ जाएगी। तो अब आपको APR सेशन यहाँ सेलेक्ट करना है, उसके लिए आपको यहाँ 2022-23 सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद आपको यहाँ ओके का ऑप्शन दिखाई देगा, तो आपको ओके पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप ओके पर क्लिक करेंगे इस तरह की इंफॉर्मेशन आपके सामने डिस्प्ले हो जाएगी। तो आपसे संबंधित सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पर आपको डिस्प्ले होती रहेगी। यदि इसमें किसी प्रकार की गलती है तो आप शाला दर्पण टीम से संपर्क करें, पहले इसमें सुधार कराएं, उसके बाद ही APAR online करें। अब आप APAR online करना चाहते हैं तो आपको यहाँ ऑप्शन मिलेगा क्लिक टू फिल और एडिट न्यू APAR का, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे इस तरह की इंफॉर्मेशन आपके सामने अब यहाँ खुलकर आएगी। तो सबसे पहले साथियों आपको यहाँ देखना है या officer लिस्ट, आपके जो officer है जिस जिनको आपको APAR फॉरवर्ड करना है उनकी लिस्ट आपको यहाँ अवेलेबल करवाई गई है। तो आप यहाँ क्लिक करके पहले अपने officer की लिस्ट आप यहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा और अपना सिस्टम में रख लीजिएगा। उसके बाद यहाँ दूसरे नंबर पर आपको ऑप्शन अवेलेबल करवाया गया है APR चैनल क्या रहेगा। यदि आप थर्ड ग्रेड शिक्षक है या सेकंड ग्रेड शिक्षक है या फर्स्ट ग्रेड शिक्षक है या अन्य है तो आपका चैनल क्या रहेगा, उस चैनल से संबंधित संपूर्ण जानकारी भी आपको यहाँ अवेलेबल करवाई गई है। तो सबसे पहले आपको officer की लिस्ट डाउनलोड कर लेनी है। उसके बाद आपका चैनल जो APR का रहने वाला है उसको उस, उसकी लिस्ट को भी आपको यहाँ से डाउनलोड कर लेना है और देख लेना है कि आपका APR कौन से चैनल पर आपको भरना है। तो ये उक्त दोनों कार्य आपको सबसे पहले करने हैं। उसके बाद आपको आना है यहाँ नीचे की ओर, यहाँ आपको ऑप्शन मिलेंगे लोक सेवक का प्रकार आपको चुनने के लिए कहा जाएगा। तो यदि आप मंत्रालय के अन्य अधीनस्थ कार्मिक है तो आप यहाँ पर क्लिक कर लेंगे। यदि आप तृतीय श्रेणी और द्वितीय श्रेणी श्रृंखला के शैक्षिक कार्मिक है तो आप यहाँ क्लिक करेंगे। यदि आप व्याख्याता प्रधानाध्यापक प्राचार्य है तो आप यहाँ क्लिक करेंगे। और अगला जो ऑप्शन हमें यहाँ दिया गया है कार्यालय में कार्य शैक्षिक कार्मिक यदि आप है तो आप यहाँ क्लिक करेंगे। फिलहाल मैं यहाँ तृतीय एवं द्वितीय श्रेणी श्रृंखला के शैक्षिक कार्मिक से बिलोंग करता हूँ तो मैं यहाँ क्लिक कर लेता हूँ। आपके लिए जो भी लागू रहे वो आप क्लिक कीजिएगा।
अब इस तरह की इंफॉर्मेशन आपके सामने डिस्प्ले हो जाएगी। तो अब आपको यहाँ रेड लाइन में जो नोट दिया हुआ है वो देखना है साथियों। यहाँ दिया हुआ है प्रतिवेदन की दिनांक 1 जुलाई 2022 से 30 जून 2023 शैक्षिक स्टाफ। यदि आप शैक्षिक स्टाफ है तो आपके लिए जो प्रतिवेदन की स्टार्टिंग तिथि क्या रहेगी, 1 जुलाई 2022 रहेगी और एंड तिथि क्या रहेगी, 30 जून 2023 रहेगी। ये शैक्षिक स्टाफ के लिए है, ये आपको ध्यान रखना है। और अदर स्टाफ के लिए यहाँ आपको बताया गया है उनके लिए एक अप्रैल स्टार्टिंग एक अप्रैल 2022 स्टार्टिंग तिथि रहेगी और वो जाएगी मार्च इकतीस मार्च तेईस तक जाएगी। ये किस किन के लिए है, मंत्रालय के एवं अन्य कार्यालयों में पदस्थापित शैक्षिक स्टाफ सहित। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है। ये विशेष रूप से आपको इस नोट को ध्यान में रखते हुए आपका एपीआर फिल करना है। तो उसके लिए मैं शैक्षिक स्टाफ हूँ और तृतीय श्रेणी से बिलोंग करता हूँ, तो यहाँ फ्रॉम डेट आपको मिलेगा। तो यहाँ फ्रॉम डेट पर आपको क्लिक करना है। सबसे पहले आपको यहाँ 2022 सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको कब से भरना है तो वो तिथि आपको यहाँ बताई गई है कि आपको 1 जुलाई से लेना है, तो आप यहाँ 1 जुलाई सेलेक्ट कर सकते हैं। तो जैसे ही आप 1 जुलाई सेलेक्ट करेंगे, तिथि सेलेक्ट होकर यहाँ आ जाएगी। अब आपको कहाँ तक बढ़ना है वो तिथि आपको यहाँ सेलेक्ट करने के लिए कहा जा रहा है। तो आपको यहाँ स्पष्ट बताया गया है कि 30 जून 2023 अंतिम तिथि है। तो ऑटोमेटिकली आप क्लिक करेंगे तो यहाँ 2023 आएगा, उसके बाद जून आएगा और 30 आएगा। तो आपको यहाँ 30 पर क्लिक कर देना है, ये डेट सेलेक्ट होकर यहाँ आ जाएगी। अब यहाँ लीव के बारे में जानकारी चाही गई है, तो यदि आपने कोई असाधारण अवकाश लिया है तो उसकी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ देनी है। तो कब से कब तक आपने लिया है, कोई असाधारण अवकाश आपके द्वारा लिया गया है तो उसके लिए आपको यहाँ वही क्लिक करना है। या कैलेंडर बॉक्स ओपन हो जाएगा, उस कैलेंडर बॉक्स में से कब से आपने अवकाश लिया था वो तिथि आप तिथि, वर्ष और महीना चुनेंगे और उसके बाद कब तक आपने लिया है उसमें भी वही आप वर्ष, तिथि और दिनांक चुन लेंगे और यहाँ बता देंगे। और यदि आपने कोई असाधारण अवकाश नहीं लिया है तो यहाँ इसे खाली ही छोड़ देंगे। उसके बाद आपको यहाँ मिलेगा APAR नेम से ऑप्शन, तो इसके नीचे आपको सेलेक्ट बॉक्स दिखाई देगा, तो इस सेलेक्ट बॉक्स पर आपको क्लिक करना है। अब आपको यहाँ कई अन्य ऑप्शन मिलेंगे। APAR की प्रविष्टि की जानी है उक्त अवधि में लोक सेवा राजकीय सेवा में नहीं था, उक्त अवधि में लोक सेवक अन्य सेवा में कार्यरत था, किसी के अधीन न्यूनतम तीन माह सुपरविजन में सेवा में नहीं था, या अन्य जो भी आपके लिए उचित है आप सिलेक्ट करें। फिलहाल मेरे लिए जो उचित है एपीआर की प्रविष्टि की जानी है और अधिकतर साथियों के लिए यही रहेगा, तो आपको एपीआर की प्रविष्टि की जानी है पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद फॉर्म टाइप आपको यहाँ सेलेक्ट करने के लिए कहा जाएगा, तो यहाँ आप क्लिक कर लीजिएगा। ऑटोमेटिक आपके लिए जो जो भी लागू रहेगा आपकी पोस्ट के अनुसार वो आपको यहाँ दिखाई दे जाएगा। राज्य अधीनस्थ से अधीनस्थ शिक्षा सेवा कर्मचारी के लिए आपके योग्यता के हिसाब से आपको यहाँ दिखाई देगा। उसके बाद आपकी पोस्ट बतानी है तो यहाँ सेलेक्ट बॉक्स दिया हुआ है तो आप यहाँ क्लिक कर लीजिएगा। यहाँ से आपकी पोस्ट ऑटोमेटिकली आपको शो हो जाएगी तो आप यहाँ से पोस्ट सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ पोस्टिंग पैलेस सेलेक्ट करने के लिए कहा जाएगा तो यहाँ क्लिक कर लीजिएगा और आपका पोस्टिंग पैलेस आप यहाँ से दिखाई देगा तो आप उस पर क्लिक करके पोस्टिंग पैलेस सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ सेव का ऑप्शन मिलेगा तो आप सेव पर क्लिक कर दीजिएगा। अब जैसे ही आप सेव पर क्लिक करेंगे, इस तरह की इंफॉर्मेशन आपको यहाँ डिस्प्ले हो जाएगी। आपकी फ्रॉम डेट कब से आ रही है, वो डेट आपको यहाँ शो हो जाएगी। टू डेट आपको यहाँ शो हो जाएगी। यदि कोई आपने असाधारण अवकाश लिया है तो उनकी तिथियाँ आपको यहाँ शो होगी। APAR में आपने जो सेलेक्ट किया था, जो जो भी आपने चीजें सेलेक्ट की थी वो सब आपको यहाँ दिखाई देने लगेगी। यदि आपको लगता है कि इनमें किसी प्रकार की गलती है तो आपको यहाँ डिलीट का ऑप्शन दिया हुआ है, इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे ये इंफॉर्मेशन आपके सामने से डिलीट हो जाएगी। और यदि आपको लगता है कि ये सारी इंफॉर्मेशन सही है तो आपको यहाँ ऑप्शन मिलेगा क्रिएट APAR एप्लीकेशन का, तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है। इस तरह का डायलॉग बॉक्स आपको यहाँ देखने को मिलेगा। APAR application created successfully, now please fill reporting and submit APAR। तो आपको जो ये ओके दिखाई दे रहा है, इस ओके पर आप क्लिक कर लेना है। अब इस तरह की इंफॉर्मेशन आपके सामने नीचे की ओर खुलकर आ जाएगी। तो आपको अब यहाँ रिपोर्टिंग officer आपका चूज करना है, रिव्यूइंग officer आपको चूज करना है और एक्सेप्टिंग officer आपको चूज करना है। तो मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि आपका एक्सेप्टिंग officer कौन होगा, रिपोर्टिंग officer कौन होगा, रिव्यूइंग officer कौन होगा। इसके लिए आप ऊपर से जो मैंने बताया है कि वहां से चैनल चैनल लिस्ट डाउनलोड कीजिए, उसमें आपको सब कुछ स्पष्ट किया हुआ है कि आपका रिपोर्टिंग officer कौन होगा, रिव्यूइंग officer कौन होगा और एक्सेप्टिंग officer कौन होगा। तो ये आप जब वहां से लिस्ट डाउनलोड कर लेंगे और देख लेंगे कि आपके लिए कौन-कौन से अधिकारी है उस, तो अब आपको यहाँ ऑप्शन मिलेगा चूज officer का। तो इस चूज officer वाला ऑप्शन पर अब आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे इस तरह की इंफॉर्मेशन खुलकर अब आपके सामने आएगी। अब मैं आपको यहाँ ऊपर ही ऊपर बता देता हूँ। सबसे पहले आपको यहाँ ध्यान रखना है reporting officer of the relevant period. यदि आपके वर्किंग पे है तो आपको वर्किंग पे ही ध्यान रखना है। यदि आपके पहले जो अधिकारी थे रिपोर्टिंग officer थे वो रिटायर हो चुके हैं तो आपको यहाँ रिटायर पर क्लिक करना है। उनका नेम और डेजिग्नेशन आपको यहाँ सेलेक्ट कर ले, नेम डेजिग्नेशन उनकी आपको यहाँ दर्ज कर देनी है। उसके बाद जो आपके नए, जो भी आपके नए रिपोर्टिंग officer है उनको आपको यहाँ सर्च करना है। और सर्च करने के लिए मैंने बताया कि जो सूची आपको अवेलेबल करवाई गई है उसमें आपके अधिकारी का नेम भी दिया गया है और उनकी शाला दर्पण आईडी भी दी गई है। तो आप जो भी उनकी नेम, शाला दर्पण आईडी या मोबाइल नंबर जिससे भी आप सर्च करना चाहते हैं, ऐसे मोबाइल नंबर से सर्च करना चाहते हैं तो आप यहाँ से मोबाइल नंबर पर क्लिक करेंगे और मोबाइल नंबर यहाँ एंटर करेंगे, उसके बाद सर्च ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। मान लो कि डेथ हो चुकी है तो डेथ के केस में भी आपको यही करना है, उनका नेम और डेथ डेजिग्नेशन यहाँ लिख देना है। उसके बाद जो आपके नए अधिकारी अभी है उनको आपको सर्च करके सेलेक्ट करना है। वो कैसे करना है अभी मैं आपको बताने वाला हूँ, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप। पहले हम इन बिंदुओं को समझ लेते हैं। उसके बाद यदि सस्पेंड है आपके अधिकारी तो सस्पेंड के इसमें भी आपको यही ऑप्शन मिलेगा, आपको नेम डेजिग्नेशन उनकी यहाँ लिख देनी है, ये कार्य यहाँ करना है। फिलहाल मैं वर्किंग, मेरे अधिकारी जो है वो वर्किंग में है तो मैं वर्किंग पर क्लिक कर रहा हूँ और जैसे वर्किंग पर क्लिक करेंगे आपका अधिकारी भी वर्किंग पे है और या उनका रिटायरमेंट हो चुका है, तो आप अब जो प्रोसेस में फॉलो कर रहा हूँ वही प्रोसेस अब आपको फॉलो करनी है। अब आपको यहाँ ऑप्शन मिल जाएगा किससे आप सर्च करना चाहते हैं, भाई स्टाफ आईडी से सर्च करना चाहते हैं, एम्प्लॉय आईडी से सर्च करना चाहते हैं, मोबाइल नंबर से करना चाहते हैं या बाई पोस्ट से करना चाहते हैं। तो मेरा आपसे निवेदन रहेगा कि आप लिस्ट डाउनलोड करके उसमें से मोबाइल नंबर नोट कर लीजिए और मोबाइल नंबर से सर्च कीजिए। तो मेरे पास मेरे अधिकारी के मोबाइल नंबर है, तो मैं सबसे पहले यहाँ उनके मोबाइल नंबर टाइप कर लेता हूँ। तो मैंने यहाँ मोबाइल नंबर टाइप कर लिए हैं। मोबाइल नंबर ऐसे आप भी टाइप कर लेंगे। उसके बाद आपको यहाँ सर्च के लिए ऑप्शन मिलेगा, तो आपको सर्च वाले ऑप्शन पर अब क्लिक कर लेना है। जैसे आप सर्च पर क्लिक करेंगे कुछ टाइम प्रोसेस होगी और अब आपको आ जाना है यहाँ नीचे की ओर। आपको यहाँ सेलेक्ट बॉक्स मिलेगा, इस सेलेक्ट बॉक्स पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप सेलेक्ट बॉक्स पर क्लिक करेंगे आपके अधिकारी के अधिकारी का नेम, उनकी एम्प्लॉय आईडी आपको सब यहाँ दिखाई देने लगेगी। तो आपको यहाँ जो आईडी और उनका नेम दिखाई दे उस पर क्लिक करना है। जैसे उन उस पर क्लिक करेंगे वो सिलेक्ट होकर आपके सामने इस तरह से आ जाएंगे। अब इस तरह की इंफॉर्मेशन आपको नीचे की ओर डिस्प्ले होगी। आ, उनकी जो आपका अधिकारी है, रिपोर्टिंग officer है, उनकी स्टाफ आईडी आपको यहाँ मिल जाएगी, उनका नेम और मोबाइल नंबर आपको यहाँ मिलेगा, एम्प्लॉय आईडी आपको यहाँ मिल जाएगी, उनकी करंट पोस्ट आपको यहाँ मिल जाएगी, पोस्टिंग पैलेस आपको यहाँ शो हो जाएगा। तो आपको देख लेना है कि यही आपका रिपोर्टिंग officer है। यदि यही आपका रिपोर्टिंग officer है तो आपको यहाँ जो चेक बॉक्स मिल रहा है इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ राइट हो जाएगा और फिर आपको यहाँ ऑप्शन मिलेगा सेव रिपोर्टिंग का, तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे आपको डायलॉग बॉक्स मिल जाएगा रिपोर्टिंग officer सेव सक्सेसफुली, तो जो ओके का ऑप्शन मिलेगा आपको ओके पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप ओके पर क्लिक करेंगे अब आपके रिपोर्ट इस तरह का पेज आपके सामने आ जाएगा। अब आपके रिपोर्टिंग officer का नेम आपको यहाँ ऊपर दिखाई देने लगेगा कि आपका रिपोर्टिंग officer कौन है, आपने जो सेलेक्ट किया था उनका नेम आपको यहाँ दिखाई देने लगेगा। अब आपको आपके रिव्यूइंग officer को चयन करना है, तो आपको रिव्यूइंग officer में भी वही बात ध्यान रखनी है कि भाई वर्किंग पे है, रिटायर हो चुके हैं या उनकी डेथ हो चुकी है या वो सस्पेंड है, तो आपको करना कुछ नहीं। उनका यदि रिटायर हो चुके हैं मान लो, तो उनका नेम और डेजिग्नेशन आपको यहाँ लिख देनी है। बाकी प्रक्रिया वही है जो अभी वर्तमान में आपके रिव्यूइंग अधिकारी है उन्हीं की डिटेल आपको यहाँ फिल करनी है। केवल जो रिटायर हो चुके हैं उनका तो आपको नेम और डेजिग्नेशन फिल करनी है। तो आपको जो प्रोसेस में वर्किंग वाली बता रहा हूँ, बाकी प्रोसेस वही रहने वाली है। तो मेरे वर्किंग पे ही है, तो मैंने यहाँ वर्किंग पर क्लिक कर लिया। अब मेरे पास मोबाइल नंबर है मेरे रिव्यूइंग अधिकारी के, तो यहाँ मैं मोबाइल नंबर पर क्लिक कर लेता हूँ। आपके पास भी मोबाइल नंबर मिल जाएंगे यदि आपने वो लिस्ट डाउनलोड करी होगी तो उसमें से मोबाइल नंबर आप ले सकते हैं। और उसके बाद यहाँ मोबाइल नंबर एंटर उनके कर लीजिए। फिर आपको यहाँ सर्च का ऑप्शन मिलेगा, तो इस सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। कुछ टाइम वेट करना है, शाला दर्पण प्रोसेस करेगी। उसके बाद आपको यहाँ आना है, सेलेक्ट बॉक्स आपको मिलेगा तो सेलेक्ट बॉक्स पर क्लिक करना है। जैसे आप सेलेक्ट बॉक्स पर क्लिक करेंगे आपके रिव्यूइंग अधिकारी का नेम आपको यहाँ डिस्प्ले हो जाएगा, तो यहाँ से आपको उनको सेलेक्ट कर लेना है। उनको सेलेक्ट करने के उपरांत आपको आना है यहाँ नीचे की ओर, जहां पर आपको उनकी स्टाफ आईडी दिख जाएगी, उनका नेम आपको दिखाई देगा, एम्प्लॉय आईडी यहाँ डिस्प्ले हो जाएगी, उनकी करंट पोस्ट क्या है वो यहाँ डिस्प्ले हो जाएगी, संपूर्ण डिटेल उनकी आपको यहाँ शो हो जाएगी। और यदि ये रिव्यूइंग अधिकारी आपके सही है तो आपको ये चेक बॉक्स मिल रहा है, इस पर क्लिक कर लेना है। फिर आपको ऑप्शन मिल जाएगा यहाँ सेव रिव्यूइंग officer का, तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे आपको फिर से वही डायलॉग बॉक्स ऊपर की ओर देखने को मिलेगा, रिव्यूइंग officer से सक्सेसफुली, तो आपको ओके कर लेना है। जैसे आप ओके करेंगे आपको उनका नेम यहाँ दिखाई देने लगेगा। अब जैसा मुझे यहाँ नेम दिखाई दे रहा है रिव्यूइंग officer का, ऐसा नेम आपको यहाँ दिखाई देने लगेगा। अब बारी आती है आपके एक्सेप्टिंग officer की, तो एक्सेप्टिंग officer का आपको चयन करना है, तो उसके लिए आपको यहाँ एक्सेप्टिंग officer सर्च करने के लिए दिया हुआ है, तो वही आपके पास आपके एक्सेप्टिंग officer के मोबाइल नंबर होंगे, तो आपको यहाँ एक्सेप्टिंग officer के मोबाइल नंबर पर क्लिक कर लेना है। और जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे और यहाँ आपको उनके मोबाइल नंबर एंटर कर लेने हैं। फिर आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा सर्च का, तो वही आपको प्रक्रिया अपनानी है, सर्च पर क्लिक कर देना है। शाला दर्पण कुछ टाइम प्रोसेस करेगी और फिर आपको यहाँ आ जाना है, सेलेक्ट officer का आपको जो ऑप्शन मिलेगा इस पर, तो आपको यहाँ क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे आपके एक्सेप्टिंग officer का नेम आपको यहाँ डिस्प्ले हो जाएगा, तो आपको यहाँ क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे उसके बाद आगे आपको ऑप्शन मिल जाएगा सेव एक्सेप्टिंग officer के नेम से, तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे आपको इस तरह का डायलॉग बॉक्स ऊपर की ओर मिल जाएगा, एक्सेप्टिंग officer सेव्ड सक्सेसफुली का, तो आपको यहाँ ओके पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही ओके पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह की इंफॉर्मेशन डिस्प्ले हो जाएगी। आपके रिपोर्टिंग officer का नेम आपको यहाँ डिस्प्ले होगा, आपके एक्सेप्टिंग officer का नेम आप, मैं स्टेप बाय स्टेप ही बता देता हूँ साथियों। आपके रिपोर्टिंग officer का नेम आपको यहाँ शो होगा, आपके रिव्यूइंग officer का नेम भी आपको यहाँ शो हो जाएगा, आपके एक्सेप्टिंग officer का नेम भी आपको यहाँ शो हो जाएगा। अब साथियों आपको यहाँ बात ध्यान क्या रखनी है, आपको चैनल के अनुसार ही चलना है। जो आपने चैनल आपका जो पद है जो भी पद आपका है उसका चैनल क्या है एपीआर भरने का, उस चैनल की लिस्ट मैंने आपको कहा है कि आपको सबसे पहले उसको डाउनलोड करना है, उसमें देखना है और आपके पद के अनुसार रिपोर्टिंग officer आपका कौन होगा, रिव्यूइंग officer आपका कौन होगा, एक्सेप्टिंग officer आपका कौन होगा, आपके पद के अनुसार आपको चयन करना है। मेरे पद के अनुसार मैंने आपको यहाँ चयन करके बताया, परंतु आपको इस बात का आवश्यक रूप से ध्यान रखना है। तो जब आपको लगे कि ये सब सही है तो आपको यहाँ एक क्लोज का ऑप्शन मिल रहा है, इस क्लोज वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर लेना है। अब इस तरह की इंफॉर्मेशन आपको यहाँ डिस्प्ले हो जाएगी। आपका एपीआर पीरियड आपको दिखाया जाएगा, उसके बाद officer के नेम आपको यहाँ फिर से दिखाए जाएंगे, उनकी पोस्ट, उनके नेम सब आपको यहाँ दिखाई जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ आगे जो ऑप्शन मिल रहा है फिल एप्लीकेशन नेम से, इस पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह की इंफॉर्मेशन खुलकर आएगी। तो अब आपको आ जाना है यहाँ नीचे की ओर। तो आपके सामने इस तरह की इंफॉर्मेशन यहाँ खुलकर आएगी, जहां आपको जानकारी देनी होगी मुख्य परिणामिक कार्यों के लिए निर्धारित लक्ष्य लक्ष्यों कृपया विनिर्दिष्ट करें के अनुसार स्वयं द्वारा किया गया मूल्यांकन। अब आपको नामांकन, आपने निर्धारित लक्ष्य आपका क्या था, या आपको यहाँ मैंने पहले ही साथ में इस फॉर्म को फिलअप कर दिया है, निर्धारित आपको यहाँ खाली मिलेगा। तो आपको निर्धारित लक्ष्य क्या था, आपको हंड्रेड परसेंट कर देना है। वास्तविक उपलब्धियां आपने यदि हासिल करी है हंड्रेड परसेंट तो आप यहाँ हंड्रेड लिख देंगे। उसके बाद ये उपलब्धियों में यदि आपके कोई कमी रही है तो उसका कारण आपको बताना होगा, परंतु यहाँ निर्धारित लक्ष्य भी आपका सौ था, वास्तविक उपलब्धि भी आपने सौ प्रतिशत हासिल कर ली, तो अब आपको यहाँ नौ लिख देना। उसी तरह ठहराव में आप सौ सौ लिख सकते हैं, चाइल्ड ट्रैकिंग प्रगति में आप हंड्रेड हंड्रेड लिख सकते हैं, जनसहभागिता में भी आपको सेम इसको कॉपी कर लेना। यदि आपका जो वास्तविक कार्य रहा है मेरे अनुसार ही रहा है तो आप इसको कॉपी कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ ऑप्शन मिलेगा सेव एज ड्राफ्ट का, तो आपको इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपको इस तरह का डायलॉग बॉक्स यहाँ देखने को मिलेगा, reporting data saved successfully under APAR by reporting officer. तो ये ओके का ऑप्शन जो मिल रहा है इस पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे ये डायलॉग बॉक्स आपके सामने से यहाँ से हट जाएगा। अब आपको आना है यहाँ नीचे की ओर, यहाँ आपको परीक्षा परिणाम भरना है साथियों। तो परीक्षा परिणाम अकॉर्डिंग टू आप किस कक्षा को पढ़ाते हो उसके ऊपर डिपेंड करेगा। तो आपको परीक्षा परिणाम या बोर्ड कक्षाओं का ही भरना है। ऑटोमेटिकली जो आपकी पोस्ट है उसी के अनुसार आपकी कक्षाएं आपको यहाँ दिखाई जाएगी और आपको उन्हीं कक्षाओं को यहाँ फिल करना है जिन कक्षाओं का आपने बोर्ड परीक्षा में पढ़ाया, जिसे यहाँ क्लिक करने पर बताया जा रहा है कक्षा पांचवी, कक्षा आठवीं, दसवीं और बारहवीं का रिजल्ट आपको यहाँ भरना है। तो आपकी पोस्ट आपको देख लेनी, उसी अनुसार आपको यहाँ कक्षा का चयन करना है जिस कक्षा को आपने पढ़ाया है। तो मैंने कक्षा पांच को पढ़ाया है, मैंने कक्षा पांच यहाँ सेलेक्ट कर लिए। अब उसके बाद यहाँ विषय सेलेक्ट करने के लिए कहा जा रहा है, तो यहाँ क्लिक कर लीजिएगा। जो भी विषय आपने पढ़ा है वो विषय आप यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा। आपके परीक्षा में इस कक्षा में कुल कितने विद्यार्थी थे, तो कुल विद्यार्थियों की संख्या आपको यहाँ बता देनी है, जितने विद्यार्थी आपके इस कक्षा में थे उनकी संख्या आपको यहाँ लिख देनी है। जैसे कि मेरे पाँच थी तो मैंने यहाँ पाँच लिख दिया है। उत्तीर्ण विद्यार्थी कितने हुए वो संख्या आपको यहाँ दर्ज करनी है। मेरे पाँच पाँच ही विद्यार्थी उत्तीर्ण हो चुके हैं तो मैंने यहाँ पाँच दर्ज कर लिया है। इस इसमें साठ प्रतिशत से अधिक अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थी कितने हैं? तो साथियों, आपको आपके विद्यार्थियों के ग्रेड देख लेने। यदि आप कक्षा पांचवी और आठवीं की बात करें तो आपके विद्यार्थियों के ग्रेड स्तर देखना है कि आपके ग्रेड विद्यार्थी की क्या ये उसी के अनुसार आपको यहाँ संख्या दर्ज करनी है। तो मेरे पाँचों विद्यार्थियों के ए ग्रेड थी तो मैं यहाँ सभी में पाँच, यहाँ भी पाँच लिख देता हूँ क्योंकि साठ प्रतिशत से ऊपर ए ग्रेड निश्चित है, मेरे सभी विद्यार्थियों के बनी है। तो अब इस तरह आप भी यहाँ जानकारी फिल कर लेंगे। उसके बाद आपको यहाँ ऑप्शन मिलेगा आगे सेव का, तो सेव पर आपको क्लिक कर लेना है। यह डेटा आपके सामने सेव होकर आपको यहाँ दिखाई देने लगेगा और यहाँ उत्तीर्ण प्रतिशत ऑटोमेटिकली आपके 100 परसेंट आपको यहाँ दिखाई देने लगेगी। उसी प्रकार यदि आपने कोई दूसरा सब्जेक्ट भी पढ़ाया है तो आप दूसरा सब्जेक्ट भी यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं कि आपने क्या पढ़ाया है विद्यार्थियों को। तो दो सब्जेक्ट पढ़ाए हैं तो दो सब्जेक्ट की जानकारी भी आप यहाँ से दे सकते हैं। आप कुल विद्यार्थियों की संख्या बता सकते हैं, फिर आप उत्तीर्ण कितने विद्यार्थी हुए हैं उनकी संख्या यहाँ बता सकते हैं। उसके बाद साठ प्रतिशत से अधिक विद्यार्थी कि, कितने हैं उनकी संख्या आपको यहाँ बतानी है, फिर से आपको सेव कर देना है। तो फिर आपके सामने बॉक्स वापस यहाँ एक्टिवेट हो जाएगा। यदि आपने और सब्जेक्ट भी पढ़ाया है तो और सब्जेक्ट की जानकारी भी आप इस तरह से यहाँ सेव करते जाएंगे और यहाँ परीक्षा परिणाम की प्रविष्टि आप इस बॉक्स की प्रविष्टि आप इस प्रकार करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ आगे जानकारी देनी होगी अन्य शैक्षणिक उपलब्धियों का उल्लेख, लेख, शोध पत्र, पत्रवाचन, अध्यापन प्रतियोगिता, अन्य पुरस्कार आदि के संदर्भ में यदि आपके ऊपर ये लागू होता है, आपका कोई लेख, शोध पत्र, वाचन या जो भी प्रतियोगिता आपने करवाई है तो उससे संबंधित इंफॉर्मेशन आप यहाँ लिख सकते हैं। जो भी आप लिखना चाहे ये डिपेंड करेगा आपके ऊपर। तो आपको यहाँ आपसे संबंधित इंफॉर्मेशन यहाँ दर्ज कर देनी है। फिलहाल मेरे लिए यहाँ एक भी लागू नहीं है तो मैंने यहाँ नो पर क्लिक कर लिया है। उसके बाद आपको यहाँ जानकारी देनी होगी वर्ष के दौरान प्राप्त प्रशिक्षण के बारे में। तो आपको यहाँ प्रशिक्षण का प्रकार लिखना होगा, किस प्रकार का प्रशिक्षण आपने यहाँ प्राप्त किया है उसकी इंफॉर्मेशन आपको देनी होगी। जैसे आपके एफएलएन के प्रशिक्षण जुलाई माह में हुए थे तो उनकी जानकारी आप यहाँ दे सकते हैं। तो आप यहाँ एफएलएन प्रशिक्षण लिख देंगे। उसके बाद अवधि कितने दिन की थी, छह दिन की थी, तो वो आप यहाँ लिखेंगे। उसके बाद प्रशिक्षण से प्राप्त उपलब्धि आपको शॉर्ट में यहाँ पर लिख देनी है। फिर आपको सेव पर क्लिक कर लेना है। फिर आपके सामने सेम टू सेम ऐसा का ऐसा डायलॉग बॉक्स नीचे ओपन होकर आ जाएगा। तो यदि आपने और प्रशिक्षण प्राप्त किए हैं तो और प्रशिक्षण की जानकारी भी आप यहाँ देते जाएंगे। तो आप प्रशिक्षण की एक से अधिक जानकारी, यदि आपने एक से अधिक प्रशिक्षण प्राप्त किया है तो सभी प्रशिक्षणों की जानकारी आप यहाँ स्टेप बाय स्टेप इस फॉर्म को फिलअप करने में दीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर जो जानकारी देनी है, प्रतिवेदित अधिकारी द्वारा किए गए विशेष कार्यों का संक्षिप्त विवरण 250 शब्दों से अधिक ना हो।
शब्द लिमिट आपके लिए डाल दी गई है 250 शब्द में आपको लिखना है आपके बारे में, आपके कार्य के बारे में। तो आपको आपके कार्य के बारे में 250 शब्दों से कम शब्दों में यहाँ जानकारी दे देनी है। उसके बाद आपको आना है यहाँ नीचे की ओर, जहाँ आपको मिल रहा है ऑप्शन सबमिट का, तो आपको इस सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। इस तरह का डायलॉग बॉक्स आपके सामने अब खुल कर आएगा। Reporting data saved successfully under ACR by reporting officer, तो जो आपको यहाँ ओके मिल रहा है इस ओके पर क्लिक कर लेना है। और फिर आना है आपको साथियों नीचे की ओर, जहाँ आपको ऑप्शन दिखाई देगा for finish and lock click here, this will be lock your entire application. तो आपको अब आपका जब एपीआर पूरी तरीके से भरा जाए, साथियों मैंने आपको ध्यान रखना है, मैंने ये जो फॉर्म है आपको यहाँ डेमो के तौर पे भर के बताया है, आपको प्रक्रिया यही फॉलो करनी है, लेकिन जो भी आपको यहाँ लिखना है, जो भी करना है अपने अनुसार करना है। मैंने केवल डेमो के तौर पर आपको यहाँ बताया है। तो अब आपको यहाँ क्लिक करना होगा for finish and lock APAR click here पर। तो जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे इस तरह का डायलॉग बॉक्स आपके सामने खुलकर आ जाएगा। Please make sure that information data of complete APR period is filled as once the application has been forwarded to next level you would not be able to change or edit any data in your application। मतलब इसका सीधा सा है कि यदि आपने एक बार आपकी एप्लीकेशन को लॉक कर दिया तो वो नेक्स्ट लेवल पर पहुंच जाएगी और आप उसमें कुछ भी चेंजेस नहीं कर पाएंगे। तो आप आपकी एप्लीकेशन को पहले पूरे से अच्छे से चेक कीजिएगा, कहीं गलती तो नहीं है, और गलती नहीं है तो आपको यहाँ ओके का जो ऑप्शन मिल रहा है इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप ओके पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह की इंफॉर्मेशन खुलकर आ जाएगी। अब आपको आ जाना है यहाँ नीचे की ओर, जहां पर आपको ऑप्शन मिलेगा लॉक एंड फॉरवर्ड एप्लीकेशन का। तो इस वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। Are you sure you want to lock entire application and send reporting officer. तो आपको जो ओके मिल रहा है इस ओके पर क्लिक कर लेना है। अब आपके सामने इस तरह की इंफॉर्मेशन आएगी तो आपसे यहाँ पूछा जाएगा क्या चिकित्सा परीक्षण रिपोर्ट अपलोड करना चाहते हैं। यदि आप करना चाहते हैं तो आप येस पर क्लिक करेंगे और नहीं नहीं करना चाहते हैं तो यहाँ नो पर क्लिक कर लेंगे। उसके बाद आप यहाँ सेव मेडिकल स्टेटस पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का इंफॉर्मेशन आएगा मेडिकल स्टेटस सेव सक्सेसफुली का। तो आपको इस ओके पर क्लिक कर लेना है। जैसे ओके पर आप क्लिक करेंगे इस तरह की इंफॉर्मेशन आपके सामने फिर से खुलकर आ जाएगी। अब आपको यहाँ ऑप्शन मिल लगे, मिलने लगेगा सेंड ओटीपी का। तो आपको सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पर अब क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे आपके जो रजिस्टर मोबाइल नंबर आपको यहाँ ऊपर दिखाए जा रहे हैं उन पे एक ओटीपी आएगा। उन ओटीपी को आपको यहाँ एंटर करना है। उसके बाद कंफर्म ओटीपी पर क्लिक कर देना है। और जैसे ही आप कंफर्म ओटीपी पर क्लिक करेंगे आपका जो एपीएआर है नेक्स्ट लेवल पर फॉरवर्ड हो जाएगा, सबमिट हो जाएगा और अब आप उसमें चेंजेस नहीं कर पाएंगे। तो इस तरह साथियों आप शाला दर्पण के स्टाफ विंडो से बड़े आसानी से इस वीडियो की सहायता लेकर आपका जो वार्षिक कार्य मूल्यांकन प्रतिवेदन है उसे ऑनलाइन कर पाएंगे। उम्मीद है जानकारी आपको अच्छी लगेगी और जानकारी आपको अच्छी लगे तो ये जानकारी हाँ हमारे अन्य साथियों तक भी पहुंचाइएगा। और हाँ साथियों, मेरा चैनल।